दोस्तों आप सभी को तो पता ही है, जुलाई से jio recharge plan ज़्यादा हो गया एंड बीएसएनएल ने नया रिकॉर्ड बना दिया। बहुत कस्टमर ने जियो से बीएसएनएल पार सिम पोर्ट किया। अगर आप बीएसएनएल recharge plan जानना चाहते तो कमेंट कीजिए। एंड मेरे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कीजिए जो पहले से है उन सभी को सपोर्ट के लिए thank you. As of 30 April 2024 BSNL mobile के पास अट्ठासी दशमलव नौ चार मिलियन ग्राहक हैं, जो इसे भारत में चौथा सबसे बड़ा मोबाइल दूरसंचार नेटवर्क और दुनिया में 25वां सबसे बड़ा मोबाइल दूरसंचार नेटवर्क बनाता है। अगर अपने भी सिम पोर्ट किया या है या सोच रहे तो इंटरेस्टेड पर्सन कमेंट करना ना भूले। अभी देखा जाए तो कुछ लोग बीएसएनएल पर आ गए और अभी भी बहुत लोग सोच रहा है। कुछ लागो सुनने को मिला इंटरनेट का थोड़ा दिक्कत होता है, लेकिन बातें बहुत अच्छे से होता है। आपको क्या लगता है अचानक इतना लोग पोर्ट के लिए क्यों सोच रहा है? जियो, एयरटेल, वी आई ए सभी सिम की recharge plan ज़्यादा होना या बीएसएनएल से ज़्यादा बेनिफिट्स मिलना। अगर ऐसे चलते रहे तो जल्दी बीएसएनएल के वो 5G देखने को मिल जाएगा। बीएसएनएल यानी भारत संचार निगम लिमिटेड। बीएसएनएल की तीन गुना सेल हुआ है। Jio user, B I, Airtel सभी कंपनी सोचने लाग गए हैं। एक चीज तो मानना पड़ेगा, जब जियो लॉन्च हुआ था तब सभी बहुत ज़्यादा फायदा हुआ था। फ्री कॉल, फ्री इंटरनेट वो दिखने को मिला था। देखा जाए तो ये एक बिजनेस आइडिया था। जियो की बजाय जल्दी 5G वो दिखने को मिला। अभी भी जियो सिम पर 5G unlimited मिलता है, लेकिन कुछ रिचार्ज एंड रूल्स की मुताबिक फिलहाल जियो की recharge plan 20 से 25 परसेंट ज़्यादा हो गए। एयरटेल वो 5G plan मिलता है एंड नेटवर्क कवरेज वो अच्छा है। वी आई सिम वो अनलिमिटेड डाटा मिलता है मिडनाइट पर कुछ रिचार्ज की मुताबिक, लेकिन फिलहाल लोगों बढ़ते हुए recharge plan देखकर वीएसएनएल को जमकर सपोर्ट कर रहा है। सहेद अब वो कंफ्यूज हो सकते हो कि क्या करे। ऐसा सपोर्ट रहे तो कुछ दिनों पर इंडिया का नंबर एक बन सकता है। ऐसे आप क्या बोलना चाहते हैं इस बारे में कमेंट्स पर जरूर जनाएं एंड वीडियो को दोस्तों के शेयर करना ना भूले।